नया वर्ष आ गया है, आपको जिज्ञासा होगी कि क्या होने वाला है आपके जीवन में। जिज्ञासा तो जिज्ञासा होती है, अच्छा बुरा कम ज़्यादा लाभ हानि जो कुछ भी जितने भी विषय हैं, प्रेम, विवाह, आर्थिक लाभ, संबंध, बच्चों का मामला, पदोन्नति, जानिए। हम लेकर आए हैं आपके लिए भाग्यफल का पिटारा। आपकी राशि के अनुसार, आपकी जन्म राशि के अनुसार क्या आने वाला है आपके जीवन में वर्ष 2022 में। राशि चक्र की नौवीं राशि धनु है जिसमें आपका जन्म हुआ है। आपकी चंद्र राशि धनु सक्रिय हो रही है थोड़ी। क्यों? चंद्रमा से जब तीसरे शनि आते हैं, अप्रैल में आएंगे, शुभ माना गया उनको। दुस्साहसपूर्ण काम करेंगे आप। तीन महीने तो धुआंधार कर देंगे, अपने कामकाज में गति बढ़ा देंगे, जोखिम लेंगे, बड़ा पराक्रम दिखाने की कोशिश करेंगे और किसी परिस्थिति से जीतने की तैयारी करेंगे। भाई बहन के लिए विशेष है ये वर्ष। अप्रैल के बाद राशि से चौथे जब बृहस्पति आएंगे, अप्रैल में किसी समय आएंगे और वर्ष पर्यंत चौथे भाव में रहेंगे। बीच में वक्री भी होंगे कुछ महीनों के लिए, अक्टूबर तक वक्री रहेंगे। तो वे आपको कोई ज़मीन मकान दिलाना ही चाहते हैं या वाहन बदलवा देंगे। इस साल ज़मीन को बेचने से लाभ हो सकता है। अगर आप ऐसी किसी कार्यवाही में पड़े हुए हैं जिसमें ज़मीन को बेचना शामिल है तो आप ऐसा कर पाएंगे। यह नहीं हो तो आप गाड़ी बदलने की प्रोसेस में जुड़ जाएंगे तो वो हो जाएगा। पॉपुलैरिटी बढ़ाने का वर्ष है ये आपके लिए। आप किसी भी काम से ख्याति बढ़ेगी आपकी, दोस्तों में लोकप्रिय हो जाएंगे, उदारता से खर्च करेंगे, सरकारी लोगों से संबंध बनेंगे, बड़े बड़े लोगों से मिलना होगा, राजपुरुषों से मिलना होगा, एम्प्लॉयर बहुत प्रसन्न रहेंगे।
प्रमोशन जैसे योग हैं आपके। पिता आपसे बहुत खुश रहे। पिता से किसी कारण से मतभेद हैं तो उनमें कमी आ जाएगी, बल्कि कहना चाहिए कि पिता बहुत अच्छी स्थिति में आ जाएंगे। अप्रैल के बाद पिता के वर्चस्व का समय चल रहा है और उनकी उन्नति में सारे घर की उन्नति है। इसी वर्ष घर में कोई मंगल कार्य होने वाला, दिवाली के बाद बड़ा आयोजन होगा, बड़ा खाना होगा, गिले शिकवे दूर होंगे, कई रिश्तेदार एक आध नाराज होंगे, जीलस हो जाएंगे आपसे, तो ज़्यादातर आपसे खुश रहेंगे। संतान को थोड़ा सा जोखिम के काम, मैनिपुलेशन के काम या गैरकानूनी काम करने से रोकिए। वो बताएंगे नहीं आपको, सुनेंगे भी नहीं आपकी, चुपचाप करेंगे, तो नज़र रखिए। पर यदि आपके बच्चे छोटे हैं, पढ़ रहे हैं, तो लापरवाही देखने में आ रही है, उनको कोचिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, करानी ही है आपको। यदि आप अविवाहित हैं तो अप्रैल तक बहुत शानदार समय है, चूक गए तो समय लगेगा। प्रेम संबंध है तो परवान चढ़ेंगे, सौहार्द बढ़ेगा, चलता ही रहेगा। आर्थिक लाभ का वर्ष है, परंतु खर्चा भी उतना ही ज़्यादा है। कोई बड़ी चीज़ से आय होगी और उसको ज़मीन में इन्वेस्ट कर देंगे, ऐसा कुछ देखने में आ रहा है।